ये तो वाकई पागलपन है भला ये ट्रेनिंग इन्विंसिबल यॉनाइटिट को और मजबूत कैसे बनाएगी रेजिस्टेंस ट्रेनिंग सर टेस्ट के मुताबिक ये खेल के दौरान खिलाली की ताकत और स्पीड को 27% से बढ़ाती है ये तो सिर्फ इनकी सोने की काबियोत को बढ़ा रही है और कुछ भी नहीं मुझे अभी सूपर स्ट्राइकर्स से आगे निकलना है रेजिस्टेंस ट्रेनिंग बेकार है अब बस कुछ ही देर में सूपर स्ट्राइकर्स का मुकाबला क्लब पार्लमेंट टियरी से होगा मिलते हैं एक ब्रेक के बार यो मैं को जो कभी सोचा है मुझे सा बनना कैसा लगता है अब बेश है बूच की मेरी नई सिकनेचर लाइन जो बहुत ही चल्द आपके नजबिकी स्पोर्ट स्टोर में मिलेंगे सोल पावर बेबी रिजिस्टन्स प्लेइंग मिल गया मुझे मेरा जवाब बस अब उस जो के सोल पावर को बनाना है नो पावर और वो भी उनके आने वाली मैच से पहले आखर मैं पहुँच गया मेरा दिन धानका है पचासाजार फैंस का शोर है सासे तेज हो और माच शुरू हो दा मैं आया हूँ यहां पे लेगे हॉसलों की तार लगा दू में अपनी जार पिर है जीप मेरी यार हर पचो तुम देको मैच का मुच में छेपा पाई दो तीमें पुल्स ट्रिकार HER W centigrade मेरी थाज्वेजैस् 파र्णोन कंगर फार्णोन सांसों में मेरी ये फाइचा आज पहले बादू का स्ट्राइकर्स स्ट्राइकर्स मैच का दिन आ गया सूपर स्ट्राइकर्स का सामना है क्लाब पार्मेंटियरी से मैं पूरी तरह तयार हूँ अपने नए सूपर लीक स्काफ में क्या कहा तुमने मैंने कहा मैं मैच के लिए तयार हूँ अपने सूपर लीक स्काफ में ये तो वाकई कूल है जो ब्लॉक को एक जोड़ी मिल सकती है मेरे पास इसके साइस की एक जोड़ी है दोस्त कम आन फाइटर, कभी तो अपने दोस्त की मदद कर ठीक है, अगर तू अपने कलब में एक हफते तक मेरे पसंद का म्यूजिक बजाएगा, तो मदद करूँगा मुझे मन्जूर है अहा अरे बापरे, इने कहीं फेका, अभी क्या भी आज कमाल कर दिया, इससे बहतर वो पहले कभी नहीं खेले, और इक ट्राइमिक का तर जवाब नहीं इसका खेले डांस बिखने जैसा है, इससस्ट्राइकार्स का कोडिनेशन पहतरीन है गॉल कैप्टिन रास्टा, हमने तुम्हें इससे पहले बहतर खेलते नहीं देखा, आज के गेम में क्या अलग था हमारी टाइमिंग सही थी, और हम सब मिल कर खेलते हैं और साथ ही हमें जो के नए जूतों की मदद भी मिली शेक, तुम सालों से वहीं जूते पहन रहे हो ना? वो, मैं... आज की शानदर परफॉर्मेंस की बाद तो ये तैह है कि कुल जो के नए जूते कमाल के हैं अब आगे सूपा स्ट्राइकास दो नाइट गेम्स खेलेंगे बच के रहना को लॉसुस और कोजमोस दोनों जूतों का वजन तो बिल्कुल इन जैसा ही है हमने गीलापन सोखने वाले एक लेड अलॉय का इस्तमाल किया है आगे आने वाले दो नाइट गेम्स में स्ट्राइकास गीले माहौल में खेलने वाले हैं ये जूते धीरे धीरे भारी होते जाएंगे और फिर छे परसेंट इनसे बात बनेगी या नहीं जितने ज्यादा गीले उतने ही अच्छे आब हमें उस जो के जूतों से इनकी अदला बदली करनी है बेखो चाहे जो भी हो जाये तुमारी टाइमिंग बिल्कुल सही होनी चाहिए स्केट पार्क अब्सिकल कोर्स उसी हुनर पर काम करेगा बहुत अच्छे ये गेम में काम आएगा सही का जब हम ये मूव फील्ड पर आजमाएगे तो धूम मच जाएगी चलो फिर से करते हैं बोस यहां क्या कर रहे हैं सुनो जो कल के मैच की बाद तुम्हारे नए जूतों के डिमांड बढ़ गई है इससे हम काफी पैसा कमा सकते हैं मैंने फैसला किया है कि आपसे सारे मैचस में टीम यही जूते पहनेगी क्या बात है इसे कहते हैं कमाल की खबर और मैंने एक लॉंच इविंट रखा है तुम सब को वहाँ आना है वल्कम तु कूल जोस टिकेट दिखाएए मिस्टर जो के लिए डिलिवरी है ठीक है इसे अद्दर ले जाओ असले की जरूबत नहीं है वो जूते कहा है हमें देखने है अभी लो पेश है कूल जोस सोल पाओगा तो जो हमने यहाँ देखा कल कुम सबने नए जूतों में कितना अच्छा खेला इनमें क्या अलग बात है मेरे डांस फ्लोर और फील्ड वाले एक्सपीरियंस की बलबूते पर मुझे लगता है ऐसे जूते पहनने चाहिए जो आपकी स्टाइल बढ़ाए सूपर स्ट्राइकर्स की टाइमिंग का जवाब नहीं वही हमारा हत्यार है और यह जूते उसी को कॉंप्लिमेंट करते हैं और इससे पहन कर पैरो की बद्बू भी नहीं आती है फाइटर पर यह टेस्ट हुआ है अच्छा मजा अच्छा शेक अब चुपकर तो फाइटर क्या तुम भी पाकी के मैच्चिस में यह जूते पहनने वाले हो हाँ अब यह जूते और भी पॉप्लर हो जाएंगे मेरे पहनने से यह और काल के हो जाएंगे है ना क्या यह वक्ट जूते पतलने के लिए सही है तुम्हारे अगले दो मैच्चिस कोलोसस और ओरायन के खिलाफ है वो पहुत तगड़े हैं हे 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 हम भी कम नहीं और अब हमारे पास सोल पावर है है ना जो सही कहा ना जो यह सच है मैडम सोर लेगा दो यह स्पेंजा तुम्हें को नहीं करने देगा आज कोलोसस के खिलाफ तुम यह चाल चलोगी शेक अगर मौका मिला तो क्यो नहीं बढ़िया शॉर्ट दोस्त क्या बढ़िया पास दिया तुमने क्या पॉफिक्ट टाइमिंग थी वैसे क्या तो मुझे भी अपने मूव सिखा सकते हो सॉर्य यार अब जाकर कॉलोसस को हराना है पर ये लो इन्होंने मेनी बहुत मंदद की है शायद तुम्हारी भी करें सच में रख लू शेक सूपा लिग में मिलते हैं तुम सच मुझ अपने पुराने जूते दे देना चाहते हो अब मुझे उनके जरुवत नहीं है जो के जूते कमाल के हैं ठीक है बस तुम वो सारी चीज़े मत दे देना जो शेक को असली शेक बनाते हैं डोंट वरी यार अगर मैं ऐसा कुछ करू भी तो मुझे पूरा यकिन है कि तुम मुझे रोक लेगा स्ट्राइक अलान में मिलते हैं हाँ वही मिलते हैं मैच बस शुरू होने वाला है सुपा स्ट्राइका सही पॉम में है क्या आज राद भी वो अपना कमाल दिखाएंगे अब क्या है मैंने पहना है मेरा नया ओफिशल सूपर लीग माउट गार्ड इतना चाहता हूँ मैं इस गेम को हेई तमें पता है कहां मिलेगा ओफिशल सूपर लीग बॉक्सिंग ग्लाव चलो चले अज तो वो गया इको स्ट्राइका आज तो वो कुछ अखी जाही खेल रहे हैं यह देखने की किसी ही उमीद नहीं की होगी एक क्लॉसस क्लियर क्याटन रास्तरा से आगे निकल रहा है इस क्याचिट के आगे निकलना तो किसी के बस की बात नहीं थी पर्सियस ब्लॉक से आगे निकल कर नेकर पहुच गया है और की हुआ इस बाज को पहला को काफियर के इस स्ट्राइका इक नाम रख कभी नहीं खेले हैं मैक, तुम कुछ कहना चाहते हो? आँ, विना इन्टो कमाल कर दिया मैं समझ गई लगता है जैसे सबी स्ट्राइकाद में अपती घडिया अलग अलग टाइपर सेथी हैं इन में बिल्कुल कॉडिनेशन नहीं है तुमने बिल्कुल सही बात रहे हैं तुमने पर नहीं आठाओ, क्या हो रहा है? लगता है सूपा स्ट्राइकाद एक साथ खेलने की कोशिश कर दो रहे हैं बढ़िया पास ब्लोग काद टाइगर को और ये फाइटर की पहतरीन है नहीं और इशेक्स की बढ़िया के आउ, नजाने स्ट्राइकाद क्या करने की कोशिश कर रहे थे पर जो भी किया सही नहीं था अजीब है, ट्रेनिंग में तो बात बनी थी और लो हो गया मैंच का फैसला तो लॉस इसको हमीशा महनत करनी पड़ती है पर आज तो उन्हें कुछ नहीं करना पड़ा ये सब तेरी कलती है आज लग रहा था जैसे मैं कीचर में भाग रहा हूँ आज तो मैं टाइगर की तरह नहीं बल्कि कच्छुए की तरह खेला यो वस तुमने इतना बुरा खेलने की गलती कैसे की क्या तुम कूल जो जूतों की विकरी घटाना चाहते हो रिलीज के बाद देखो कितनी विकरी हुई है वो इसलिए क्योंकि तुम वो जूते पहन कर जीते थे अगर तुम हारने लगे तो जानते हो क्या होगा दरसल हम इन जूतों की वज़े सही तो हार रहे हैं हाँ यह बहुत भारी लग रहे हैं जागा यह भारी है बहुत ज़्यादा भारी ब्लॉक भी कह रहा है कि वो इसे धीमा कर रहे हैं पुराना और नया दोनों का वजन बिलकुल पराबर है मुझे लगता है कि खराब खेलने के लिए तुम सब बहाने ढूंड रहे हो हमें जरूरत है प्रैक्टिस के बक्त हमारी टाइमिंग पर और थोड़ी मेहनत करने की और तुम सब कुल जो बूट सी पहनोगे और आज की हार के बाद सूपा स्ट्राइकास की रैकिंग गिर गई है और उनका अगला दुश्मन औरायन उन्हें इतनी आसानी से उपर नहीं आने देगा सुना है आज बारिश जारी रहेगी इसे औरायन की एरियल स्टाइल को काफी फायदा मिलेगा बारिश पहली बार ये शब सुनकर मुझे इसनी खुशी हो रही है वो जूते सारा पानी सोकते जाएंगे और उन सूपा स्ट्राइकास की बैंड बजा देंगे कूल जो के जूतों ने कलोसस के सामने स्ट्राइकास को दिलाई हार नए जूतों की लाद पड़ी सुपा स्ट्राइकास पर भारी मुझे मत दिखाओ सॉरी जो लेकिन आप मुझे तेरे नए जूतों पर यकीन नहीं रहा आप मैं अपने पुराने जूते बहनूँगा लेकिन वो तो मैंने दे दिये इतना बुरा तो मुझे तब भी नहीं लगा था जब मैंने अपने फेवरेट रिकॉर्ड पर चॉक्रिट मिल्क गिराया था यह सब मेरी गलती है आहा मुझे तो लगा था उस जो के जूतों ने अब तक तुझे ठंडा कर दिया होगा शेक आज के गीले हाला दोनों ही टीम्स की रफ्तार धीमी करेंगे पच्चू की और आयल बॉल को ज्यादा तर हवा में ही रखते हैं उनको ज्यादा एद्वांटेज है आप बिल्कुल बेंगा उन्हें ज्यादा एद्वांटेज है अब क्या है ओफिशिल सूपर लीग बबल कॉम वैसे ये कहना सही होगा कि इस गीले हालात का असर दोनों टीम्स पर होगा पर सूपा स्ट्राइकास का हाल दे कुछ ज्यादा ही बुरा लग रहा है कहना मुश्किल है कि इसकी वज़े ये गीले हालात है या फिर कुछ और पर एक बार फिर सूपा स्ट्राइकास अपी टाइमिंग चूपते जा रहे है इस पानुशे पर इस खेल पर बहुत पुरा असर बड़ा है प्रेंचा अगर तुमने वही कहा जो मैं कहना चाहती थी तो तुम बिलकुल सही हो और राइन तो बड़ी आथानी से खेल रहे हैं पर लगता है जैसे सूपा स्ट्राइकास को किसी ने जमीन से चिपका गिया हो मेरा प्लाइन बिलकुल सही जा रहा है इन्विंसिबल युनाइटेज जाएंगे उपर और सूपा स्ट्राइकास जाएंगे नीचे पर स्टाफ खत्म होने में दस मिनट है और मुझे तो लगता है आप और राइन को स्कोर करने में ज्यादा देर नहीं लगी चाहिए मैं हो स्मूध मेरा ग्रूव मेरा मूव करूँगा प्रूव ऐसा नहीं हो सकता अब हालाद बदलने का वक्त आ गया है शेक तुम्हें कुछ बोलना चाहता है क्या तीन शब्द नहीं दस शब्द जाकर मिलो उस बच्चे से और ले आओ मैं समझ गया स्पेंजा आ रहा है लगता है शेक कुछ बदलाव लाने की कोशिश कर रहा है चलते मैच में चलो कम से कम पर्स्ट हाफ के हद्म होने तक एक स्ट्राइका की ट्राइलिंग्स कही हो गई है नहीं जोल और राइन का फाता खुल गया और जिस तरह स्ट्राइकास खेल रहे हैं लगता है उन्हें और गोल्स करने की जरूरत पढ़ेगी ही नहीं मजाख है क्या शेक ने इन्हें मुझे दिया और तुम भी वही थे हाँ तुम भी थे हाँ पर क्यों ना हम एक सौधा कर ले में शेक के पुराने जूतों के बदले तुम्हें कूल जो सोल पावस के एक जोड़ा कर दूंगा बलो मन्जूर है मन्जूर है हाँ जरूर ये लो आजकल तो हर तुम पर सोल पावस के ही चर्चे हैं हाँ उन्हें ले आओ रुक जाओ अरे वाप पर साओ शेक ने तो बिना जूतों के ही ज्यादा अच्छा खेला शायद हम सब को भी ऐसा ही करना चाहिए और ऐसा करके अभी अभी किये हुए पेड़ी के और की बैंड बजा दू बिलकुल भी नहीं मुझे लगता है कि कहीं कुछ न कुछ तो गरबर जरूर है रुक जाओ पेंजा हलो मेरे प्यारो शेक क्या तुझे सच में लगता है कि हमें जूतों की वज़े से हार रहे थे ये क्या ये एक मेटल डिटेक्टर है ना जे सर मेरे जूतों में मेटल डिटेक्ट हो रहा है ये हो ही नहीं सकता ब्लॉक लेटकी एक पतली ले इसलिए तुम सब की स्पीड कम हो रही थी पर मेटल इतना भारी से भारी कैसे होता जा रहा है मुझे पता है इस मेटल में छेद हैं जिससे गीलापन आसानी से अंदर जाकर जमा होने लगता है मुझे पहले ही समझ आना चाहिए था चलो कम से कम हम जान तो गए कि हमारी भारी मुसीबतों की जड़ क्या थी समझा ये तो साफ है कि पहले मैच और कलोसस वाले मैच के बीच किसी ने जूते बदले हैं लेकिन ये किया किसने तो आप क्या करें उनका एक गोल हो चुका है अब हम क्या करेंगे फिर से मुझे टोका जवाब हमारे सामने ही है ये आए सूपा स्ट्राइकर अपनी जूते बदल कर यहाँ स्ट्राइकर कर खोया हुआ जो श्लॉट आ रहा है अरे बॉल शेक के पाफ अच्छी डॉजिग शेक ने पास किया जोको अब बॉल हर्टाइजर के पाफ अब लगते हैं ये अपना चल्बा इक पास जिन से खाके रहेंगे कमाल के खेल का प्रदर्शन और ये पाफ अच्छी पहतने इनके और कोल नहीं अब स्ट्राइकर अरायन पर भाद पढ़ने लगे है वक्त निकलता जा रहा है गेम स्ट्राइकर्स के कंट्रोल में है पर क्या वो आगे निकल पाएंगे पिश्ली बार जब ये सिगनल दिखा था तक सुपर स्ट्राइकर्स कोई ज्यादा गुल ने खिला पाएंगे एक बार सिर्फाइकर के पेस्टरीन हेडिंग गॉर्ष्ट्राइकर्स ने अपनी हुदर और टाइमिंग का शांदार प्रदेशन करते हुए मैच को जीत लिया है शेक इतने खराब फर्स्ट हाफ के बाद भी तुम सबने ये मैच कैसे जीता हमारी नई टेकनीक रिजिस्टेंस क्या भारी जूतों से शुरुआत करो ताकि जब तुम उन्हें उतारो तो ऐसा लगे कि तुम उड़ रहे हो ये सब पोच का आइडिया था वो तो जीनियस है मेरे खैस से उन्होंने हमारा पासा उल्टा कर दिया 98% के मार्जिन से एक काम करता हूँ मैं फिर से शायद मुझे अब यहां से 100% निकल लेना चाहिए ये जूते मेरे डांस मूज जितने ही साफ हैं लगता है सिर्फ उन्ही जूतों में खराबी थी जो हमने पहले पहने थे खबर मिली है इन जूतों की विक्री आसमान छू रही है ये पूरा स्केंडल एक बहतरीन एड़र्टाइजिंग केंपेंग साबित हुआ है भी हो अपसे तो मैं बस अपने पुराने वफादार जूते ही पहनूंगा बॉस अरे याद आया वो भाड़ा हुआ जूता कहा है हम उसे कलेक्टरस आइटेम की तरह बेच सकते हैं